मेरे फूरा सारी युवा साथी राक्षिय बाल पुरफ्टार के आप सभी विजात्वा होगो मेरी तरह से बहुत बहुत नभाई अब बदाई लिते लिते ठख गय लगते हैं बदाई ज़ाधा हो गई गई कम है ज़ाधा हो गई ऐसा तो नहीं हुआ ना कि यहां आते से मास्टर जी ने कहा होगा बहां बिलकुल डिसिप्रिन में रहना है हाथ पर नहीं लाना है ऐसा बोला होगा यहां करके कैसा लग रहा है अपलोगों मतलब क्या मौसम अच्छा लग रहा है और आज क्या देश रहे हैं पैड़ पहुते हैं आपने से कितने लोग हैं जो पहली बार बिल्री आए जो बागी सब बार बार आ चुके हैं तो सब परिचीत हैं यह जो पीछे लोग हैं उनको लिए सवाल नहीं है मेरे जो सब बच्चों के लिए प्रॉम्टिंग पीछे से हो रहा है वैसे दिल्ली आने का अपना ही यह कुछ सा होता है मुझे पता है कि आपको जल्दी जाने का अमबूर करता होगा घर जाने का देखे पक्का आपको मन करता होगा जल्दी घर जाएं क्या क्या हुआ दोस्तों को बताएं फोटो दिखाएं अपना एवार्ड दिखाए, दिल्ली के अनुभो सुनाए, दिल्ली की ठन कैसी है, वो बताएं, ऐसा मन करता है ना, किसी का भी करता है जी, अपने साथियों को, अपनी अच्छी अच्छी बाते बताने का मन हर किसी को करता है, आपको नहीं करता है, देखे पूरी यात्रा की डेर सारी कहानिया होगी जो आप सुनाना चाहते होंगे आज भले न कहते हो लेकिन आपको मन करता है पहले जाकर के दादी जी को तो यह कहना है कहना है ऐसा मन करता होगा और कुछ लोग होंगे जो घर जाके गाएंगे देखो आप मुझे मना कर रहे थे अब पता चला ने मैं अच्छा-च्छा टाम कर रहा हूँ देखे अवोड लेका है तब आप लोग घर में जाकरोगे मम्मी पपा को डाटोगे बताओगे हाँ हाँ देखो हमारे पास फोटू है रास्पती जी के साथ हम अवोड लेके आए हैं ऐसा करोगे ना नहीं करोगे है ऐसा पर सकता है किया आज छुपा कर कर चोरी छुपी से करना है करेंगे नहीं करेंगे यह क्या बच्पन खो दिया आप लोगों अरे बच्पन तो बचा रहना चाहिए आपका बच्पन खो गया जिसको ये मन न करे कि मम्मी पापा का उजा करके ये बताऊंगा, ये कहूंगा, उनको ये सुनाऊंगा तो फिर कोई आपने बच्पन खो दिया तो फिर भी मन करेगा बताने का तो आपको अलग खुला नहीं छोड़ते हैं मम्मी पापा, पीछे लगे रहते हैं उनको भरोसा नहीं है, छोटे बच्चे हैं, क्या करेंगे ऐसा ऐसा है लग रहा है ना आगली बार बताईगे उनको, मुझे आकली कहीं जाने जो तेके थोड़ी देर पहले आप सभी को जब परिच्छा हो रहा था तो मैं सच्विज में बहुत हरान था इतनी कम अल्म है जिस प्रकार से आप सभी ने अलग-अलग शेत्रों में कुछ न कुछ करके दिखाया है कोई प्रयास किया है, कोई काम किया है आपको तो समाधान हो गई होगा लेकिन आज के बाद आपको कुछ और करने का मन कर जाएगा और अधिक अच्छा करने का इरादा हो जाएगा और मैं समयता हूँ कि यह सारे जो अवर्ड्स पगेर होता है वा आखरी मुकाम नहीं होता है एक प्रकार से यह बिगिनिंग होता है जब कोई रेकिनाइज करता है तो मन को अच्छा लगता है तो एक प्रकार से यह जिन्दगी की शुरुवात है और आपने मुश्किल परिस्तितियों से लड़ने का सहथ दिखाया आपने से कुछ भीर बालत है कुछ ऐसे भी हैं जिन्दगंबीर बिमारियों से लोगों को बहार लिकालने के लिए इज अफ लिविंग के लिए कई नए-नए इनोविशन किये किसे ने आर्ट एंड कल्चर में किसे ने स्पॉर्स में तो किसे ने शिक्षा साहित में तो किसे ने समाज सिवा में विवित दताओं से भरा हुआ आपका योगदान रहा है आप अपने समाज के प्रती राश के प्रती, अपनी डूटी आपने देखाओगा मैंने लाल के लिए से एक बात कही थी, कुछ याद है किसी को लाल के लिए से कुछ कहा था, यहाँ था, बहुत कुछ कहा था, कुछ भी कहोगे तो सत निकलेगा, एक बात मैंने कही थी, कर्टबे पर बल, ज्यादा तर हम अधिकार पर बल देते हैं, अब देश की आजादी को 35 साल होने रहे हैं, तो कब तक कर्टबे पर बल देंगे, नहीं सब लोग नहीं बता रहे हैं, जीना चाहिए सर, ड्यूटी को प्रात्मिकता हैं जी राइट्स को प्रात्मिकता हैं, पक्ता हैं, सब सहमत हैं, चलिए, हम आज एक कानून पास कर दिया, देखें, आप अपने समाज के प्रती, राज के प्रती, अपनी ड्यूटी से और उसके लिए, जिस प्रकार से जागरूग है, ये सिरब आपके माता-पिता को नहीं, आपके परिवार जनों के लिए, जो भी आपके बारे में जानेगा, उन सब को गर्व होगा, उनको पक्क अगर होगा, देखें, मैं एक काम करूँगा, आप सब की फोटो के साथ, मैं आज आपकी जो स्टोरी है, उसको मैं सोशल मीडिया में दुनिया से शेर करूँगा, और इंडिविजल, कैसे आपने किया है, कहां से आये हैं, कैसा रहा है, मैं लिखूंगा उसमें, लेकि काम किया है, उसको करने की बाद छोड़ दीजे, सोचने में भी, बड़े बड़े लोहों को पसेने छूट जाते हों. आप मैंसे जिन्होंन इन्विशन किया होगा, जब अपने टीचर को बता होगा, तो टीचर भी कहता है, तुम मेरा परिशान मज कर, तुम जाओ. उनका दिमाग खपाते होंगा, जब तुम जाते होंगे, वो कुलागता होगा, ये बच्चा इतना ब्राइट है, मेरे पलने कैसे पढ़ जाया? मुझे पढ़ाता है, ऐसा होता है, ज़े? दिए मैं एक बात बता हूँ आपको, आप अपने सभी फ्रेंड्स और टीचर्स को जरूर बताईएगा मैं आप सभी विवास आती हो कि ऐसे सहासिक काम के बारे में जब भी सुनता हूँ आप से बात्तीत करता हूँ तो मुझे भी प्रेणा मिलती है आप से मैं भी कुछ सीखता हूँ अब येक बच्चे ने मुझे पूशा कि आप इतना काम करते हैं तो मा की याद नहीं आती है याद करता हूँ तो सब ठकान उतर जाती है साथिया आप जैसे बच्चों के भीतर छुपी इस प्रतिभा को प्रोसाइद करने के लिए ही ये राष्ट्रिय पुरुसकारों का दायरा बढ़ाया गया है और ये सिर्फ आपको पुरुसकार मिल रहा ऐसा नहीं है इस अवसर के कारण देश भर के बच्चों का इन चीजों पर ध्यान जाता है एक परकार से आप उनके लिए हीरो बन जाते है आप उनके लिए इंस्पिरेशन बन जाते है जम्मु कष्मिर में बैठा हुआ कोई बच्चा होगा लदाख में बढ़ा हुआ बच्चा होगा नागालिन में बैठा हुआ बच्चा होगा तो केरल के किसी बच्चे की कथा सुनेगा तो इसको रहा वारे देश के बालक ऐसा कर रहे है ये अपने आप में कई गुना इसका प्रभाव प्यदा होता है, इसकी तरंगे चलती रहती है, बेवस लगातार नीचे प्रभावित करते रहती है, और इसलिए इन चीजों के तरफ इन घटनाओं को कभी कम नहीं आपना चाहिए, उसका अपना एक महत्वा है, लेकिन कभी कभी क्या होता है, जब नाम हो जाए, अख़वार में तस्वीर सब जाएं, तो फिर हम भी जमीन से दो तिन फ्यूट ऊपर चलते हैं, तो पैर जमीन पर नहीं पढ़ते हैं, ऐसा हो जाता हैं, फिर गर में भी, देखिए मुझे कोई काम मत होता है, मैं नेशनल यावर लेके आया, ऐसा होता है तो क्या ऐसा करोगे आप लोग, मैं जमीन पर रखोगे, अधिक्तम लोगों के जीवन में दो पड़ावाते हैं, एक सहज वाव से अच्छा करता चला जाता है, और जब कहीं रेकिनाइज हो जाता है, फिर जाने अंजाने में हवा बर जाती है, और फिर वो उसी में रहता है, आगे कुछ नया नहीं कर पाता है, उसको लड़ता है, बस हो गया, फोटू छप गई, दिल्ली हो आया, राट्पदी बहवन हो आया, अब क्या है, जिन्गी में सब हो गया है, जिन्गी इतनी छोटी नहीं है, दूसरे वो लोग होते हैं, खोदते रहते हैं, और वे नई नई चीजों को हासिल करने के लिए, रुकते नहीं, ठकते नहीं, मैं चाहूंगा, कि आप कभी भी अपने जीवन में को दूसरे प्रकार के आदतों को गुसने ही मत देने, अभी जो हुआ है, वो कुछ नहीं ऐसा ही मान के जागी है, ठीक है अभी तो मुझे बहुत कुछ करना है, देश को बहुत कुछ देना है, खुद को हर प्रकार से तैयार करना है, यह अगर जजबा लेकर के जाते हैं, तो आप देखिए, आपको इस आउसर का बहुत बड़ा आनंद बिलेगा, उसमें से कुछ नया सीखने को मिलेगा, तो बत पहले पर जाएंगे इतने हाथ उपर कि यह कृतने लोग हैं जो पहले रास्ते पर जाएंगे, अचा यह बताएज जो दूसरे रास्ते पर जाएंगे वो कौन है, इसका मतलब आप मेरी बात समझे देगे, मैं यह कह रहा था कि एक रास्ता वो होता है, जो पहला रास्ता कि जिसमें इसको आप अंतीम नहीं मानते हैं, इसको आप शुरुआत मानते हैं, आपके पैर जमिन से उखड नहीं जाते हैं, आप हवा में उढने नहीं लगते हैं, और कुछ और अधिक करने का संकल पकरते हैं, ये पहला रास्ता है, दूसरा ये बहुत हो चुपा, अब पोट यह पहला रास्ता कि दूसरा पका देखिए पहले गल्टी की थे न हैं अच्छा मैं आप से कुछ सवाल पूछता हूं आप में से कौन इतने लोग हैं जिनको दिन में चार बार याद कीजिया डेली चार बार पसीना आता है फरपूर पसीना आता है पूरा पसीना पसीना सरीर हो जाता है से कोई भी सिजर हो ठंडी हो गर्मी हो जिसको चार बार दिन में चार बार पूरा पसीना निकलता है से कितने हैं कैसे निकलता हैं दूप में खड़े रहते हैं और कोई पसीना ही पसीना हो जाता है अच्छा, देखिए एक भी बालक ऐसा नहीं होना चाहिए, अपने दोस्तों के भी बताएगे, कि जिसको दिन में चार बार पशिना नहीं आए, ऐसा एक भी बालक नहीं होना चाहिए. मुझे एक मार किसे ने बहुत साल पहले पूशा था, कि आपके चहरे पर इतना तेज क्यों है, तो मैंने बड़ा आसान जवाब दिया था, मैंने अगा मेरे सरी में इतना पस्षिना निकलता हैं महनत करता हूं और मैं उसी पस्षिने से मानिस करता हूं, इसलिए चमक जाता है अच्छा आप मैंसे कितने लोग हैं, जो पानी पीते हैं, तो खड़े खड़े पीते हैं, बैठ करके नहीं पीते हैं, ऐसे कितने लोग हैं? देखिये, पानी जब पीते हैं, तो बैठ करके पीजिए, छोटी चीज है, लेकिन आपको जाकरके उसका सास्त्र कोई समझाएगा, मैं उसके चक्र में ने परता हूं, ने करेंगे ये, अच्छा आपको से कितने हैं, जो पानी दभाई की तरा पीते हैं, कुछ लोग होंगे जो पानी जूस की तरह पीते हों, पानी का भी आनंद लेते होंगे, कुछ लोग होते होंगे दभाई की तरह, कितने हैं जो पानी को, पानी का बज़ा लेते हैं, पानी का टेस्ट करते हैं, नहीं करते हैं, आप कोशिश किजिए, पानी का टेस्ट होता ह वो सरी को भहुत फाइदा करते हैं, आप उसको एंजोई कीजिए, दवाई की तरह ऐसे पानी लगा दिया, ऐसा मत कीजिए, करेंगे, आप कहेंगे, क्या फाइदा, मा तो कह रहे हैं, पढ़ा ही कर और मैं पांच मिनिट तक पी रहा हूँ, जगड़ा हो जाएगे न, कभी-क मा दूद लेकर आती है, मा को काम ए, टी-वी-शिरियल चल रहा है तो मा कहती है, चल चल दी दूद पी ले और आप भी-टूद पी दवाई की तरह पी जाते हो, क्योंकि मा को सिरियल देखने बैठड़ना है, ज़ए होता है न, ज़ए होता है इन, कॉनसे सास भी कभी बहु होती है चोटी-चोटी चीजे होती है हमने बच्पन में शरीर को जयो आदते डाली होती है तो जीवन भरकान होती है और मन में वो एकडम से फिट बैढ़ जाता है आपको मारू है देश में अभ्यान चल रहा है पता है कितनों को मारू में तो फिट इंडिया के लिए किस दर्जी के पास जाते हो खिस ट्रेलर के पास जाते हो कौन फिट इंदिया के लिए टेलर के पास कौन जाता है तो क्या करते हैं फिट इंडिया के लिए, कोई बताएगा, ने क्या करते हैं, एक्सेसाइज कहने से थोड़ा फटाएगा, कोई कहेगा मैं सुरी नमस्कार करता हूँ, कोई कहता है मैं साइकलिंग करता हूँ, कोई कहता है मैं स्विमिंग करता हूँ, क्या करते हैं, योगा, अजय आपने से कितने लोग हैं, फटाफट पैड पर चड़ जाते हैं, फिर उतर जाते हैं, घर्वालों को चिलाना पैड, नीचे उतरो, नीचे उतरो, ऐसे कितने लोग हैं। देखिए साहस, यह हमारे स्वभाव में होना चाहिए, यहाँ पैर रखूँगा तो धिर जाओँगा तो यह करूँगा तो ऐसे जिनकी नहीं जीते, साहस के बिना जीवन सम्मव नहीं है, और छोटी-छोटी चीजों का साहस करने की आदत बनाओगे, तो आगे चल करके वो भ हमायेगा, और आप जैसे लोग जब करेंगे न, तो भागी पचास लोग देखेंगे, अरे देखो यह भी करता है, इतना एवाड लेकर आया, फिर भी इतनी महनत करता है, इतना हम नमान सम्मान लेकर के आया, लेकिन देखिए यह काम कर रहा है, तो क्या होगा, बहुतों को प्रेणा मिलेगी, करोगे, पक्का करोगे, तो कल परसो 26 जन्वरी की तहरी, तो सिखाया गया होगे, ऐसे ऐसे करो, दाइने हाँचे करना है, बाए हाँच से, यह नहीं बताए, जिस तरफ लोग होंगे, उस तरफ करना है, है, हम तो होंगे ते यह, पाइट मीटर, दस मीटर तक ही होंगे, बाएट कर तो बहुत धूड़ होती है, ऐसा दोनों, ऐसा ऐसा, है, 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 चलिए, मुझे बहुत अच्छा लगा, आप लोग एंजोई कीजिए, और दिल्डी में बहुत कुछ देखिए, अलग-अलग ज करांतिकारियों बलेकर बहुत अच्छा मीजिम बना है, देखेंगे आप लोग, देखेंगे आए, ले जाने वाले हैं, कल है, पक्का, अच्छा वार मेमरेल देखा, है, नहीं देखा, देखेंगे वार मेमरेल देखने की जाना से, और अपने राज्य का, कोई एका भी जो मुझरी वेह और इस जिए भी शहीद का नाम उसका नाम है, उसका फोटो, लेकर जाना चाहिए, किसो को देखाना है, दिखेंगे, हमारे कॉली अपने राज्य का गुणना चाहिए, ऐसे ही देखेंगे, नहीं आना चाहिए, पुजो नाम भी जिखेंगा धी जाना चाहिए यहां एक पुलिस मेमोरेल बना है, देखने जाओगे, जाओगे, आपको मालूम है, इस देश में 33,000 से जादा पुलीश, कभी कभी लोग पुलीश से नफरत कहते हैं, पुलीस वाला कहते हैं, चलो इधर चलो, शाय कलियाम बत रहते हैं, तो गुस्सा आता है, ना, 33,000 पुलीश, देश के नागरीकों की रक्षा के लिए सहीद हुए हैं, आजादी के बाम, हांकड़ा बहुत बड़ा है, 33,000 उस पुलीश के पती है, आधर का गवरों का भाव बनना चाहिए, देखिए, समाज जिवन में बदलाव शुरू हो जाए, पुलीश ममरेल देखोगे न, तो आपको लगेगा, ये सता काम होता है, ऐसे करते हैं, करोगे, पका करोगे, चलिए, बहुत-बहुत धन्यवाद आपको, बहुत सुपक्रामना है, आपको, बहुत सुपक्रामना है,